हाँ तो नमस्कार दोस्तों, pm kisan samman nidhi yojana की वेबसाइट के अंदर ई के वाई सी के ऑप्शन को फिर से चालू कर दिया गया है। इतने दिन ई के वाई सी का ऑप्शन बंद था, ई के वाई सी नहीं हो रही थी, लेकिन अभी ऑप्शन को फिर से चालू कर दिया गया है। यहाँ पर मैं आपको ई के वाई सी मोबाइल से आपको किस तरह से करने है, इसका जो प्रोसेस मैं आपको बता देता हूँ। अगर आप ई के वाई सी कर पाते हैं तो आप अपने मोबाइल से कर लीजिए। यहाँ पर जो प्रोसेस है उसको फॉलो ज़रूर करिएगा। इसका लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वेबसाइट का। यहाँ पर आने के बाद आपको ई के वाई सी वाले ऑप्शन पर आना है। यहाँ पर आपको ई के वाई सी वाले ऑप्शन पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब आपको ई के वाई सी का ऑप्शन फिर से चालू हो चुका है। यहाँ पर आप डेट और टाइम देख सकते हैं, आज 1 फरवरी 2022 है और आज इस लिंक को फिर से एक्टिवेट किया गया है। तो अब हम बात करते हैं ई के वाई सी आपको किस तरह से करनी है, क्या अभी ई के वाई सी चालू हुई है या फिर अभी इनवैलिड ओ टी पी का एरर आ रहा है। तो अब यहाँ पर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ जानकारी बता देता हूँ कि अगर आपको एरर आ रहा है या फिर नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर मैं आधार नंबर डाल लेता हूँ। आधार नंबर डालने के बाद सर्च वाले ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करता हूं तो अब यहाँ पर मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन आ चुका है। तो अब यहाँ पर मैं मोबाइल नंबर डाल लेता हूँ। मोबाइल नंबर डालने के बाद गेट मोबाइल वाले ओटीपी ऑप्शन पर क्लिक करना है, लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखना है आधार कार्ड में जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वही डालना है, वरना आपका ओटीपी नहीं आएगा। तो यहाँ पर मैं गेट मोबाइल ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पर अब आपको थोड़ा सा समय लगेगा। यहाँ पर मैंने जैसे ही क्लिक किया तो अब आपकी वेबसाइट रिफ्रेश होना स्टार्ट हो चुकी है, लेकिन ओटीपी आने में कुछ समय लगेगा। और अगर यहाँ पर ई के वाई सी सही से चालू हो जाती है तो सभी किसान आसानी से ई के वाई सी कर सकते हैं। तो हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं ओटीपी के लिए। फिर यहाँ पर आपके सामने इस तरह से ओटीपी आ जाएगा। यहाँ पर मुझे 2 मिनट का समय लगा ओटीपी का वेट करने में। अब यहाँ पर जो ओटीपी है मैं डाल लेता हूँ। ओटीपी डालने के बाद आपको सबमिट ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप क्लिक करोगे तो अभी यहाँ पर आप देख सकते हैं मुझे इनवैलिड ओटीपी का एरर आ रहा है। तो इसका मतलब है अभी ई के वाई सी सही से स्टार्ट नहीं हुई है। मैंने जो आपको प्रोसेस बताया, अगर आपकी इस प्रोसेस से ई के वाई सी हो पाती तो आप कर सकते हैं। हालांकि मैंने यहाँ पर ट्राई कर ली है, मुझे इनवैलिड ओ टी पी का एरर है वो आ रहा है और ई के वाई सी का ऑप्शन इतने दिन बंद था, लेकिन अभी भी फिर से ई के वाई सी वो सही से स्टार्ट नहीं की गई है। ये एन आई सी की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, कोई ई के वाई सी स्टार्ट कर रखी है लेकिन ई के वाई सी हो नहीं पा रही है। तो उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी ऐसे लगी होगी। जैसे ई के वाई सी सही से चालू हो जाते तो मैं आपको पूरा प्रोसेस आपको बताऊँगा फिर से।